स्री शिवाई नमस्तु व्यम दर्सको कैसे हो आसा करते हैं कि आप सब स्वस्त एम सुरक्षित होंगे दोस्तो रभिवार का दिन का अपने आप में बहुती बड़ा महत्तो माना जाता है और कहा जाता है कि रभिवार का दिन सूर्य देव का दिन होता है जो कि बहुती परकासवान होता है जो कि अमारे सिर्ष्टी पे रहने वाले सभी लोगों को सूर्य देव दोस्तो सभी देवों में एक सूर्य देवी ऐसे देव हैं जो कि पुरी सिस्टी को अपने परकाश से उजलित करते हैं दोस्तो रभिवार के रातरी में आप लोगों को कुछ एक ऐसा कारिया करना है जिससे आपकी घर में धन्मे व्यापत होगी आपकी जिंदगी में कभी किसी भी परकार की समझया नहीं आएगी दोस्तों मातर आप लोगों को आज रबिवार की रातर में एक सूकी लगड़ी इस जगह जला देनी है तो दोस्तों आप लोग यह कारे आवश्यक करें हमारे पूज गुर्देव की खता से बताया गया वहती अच्छा और सुब और छोटा सा कारिया है इसे आवश्यक करें इसमें आप लोगों को जएदा कुछ नहीं करना है बस छोटा सा कारिया है इसी को आप लोगों को कर देना है दोस्तोर अबिवार की रातरी में आप लोगों को 12 बजे से पहले-पहले इस कार्य को करना है क्योंकि यह सईयोग वहती सुब सईयोग बढ़ रहा? अगर इस सईयोग के अंदर-अंदर आप लोग यह कार्य कर लोगे तो आपको हर कारियों में सपलता प्राप्त होगी आपका हर बिगडा कारिया बन जाएगा आपको दन प्राप्ती होगी आपको पैसे की कमी आ रही है तो आपको पैसा मिलेगा दोस्तो मात्र छोटा सा कारिया है इसी को आप लोगों को रविवार करात्री में कर देना है दोस्तों आप लोगों को एक तुलसी की छोटी लकडी लेनी है चोटी वाली तुलसी की लकडी लेनी है और सूखी हो बांद कर अगर आपके घर में धनकी कमी या तो ये अवरा आपके ऊपर कोई काली आत्मा का साया है तो उस बसूं का अपने सिर्पटी का लगा लिजी, दोस्तों कहा जाता है क्या सा करना बहुती सुमाना जाता है घर के लिए नकार आत्मा मा लक्ष्मी उस गर में परिविस क करती है ऐसा करने से दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भूश्य करें